ओयल मार्केटिंग कम्पनियों ने लगातार दूसरे महीनी एवियेशन ट्राइबन फ्यूल यानी एटीएफ की कीमतों में बढ़ोत्री की हैं नई कीमते एक अगस्ते लागू होंगी राष्ट्रिय राजधानी में एटीएफ की कीमत में 7728.38 प्रती किलो लीटर या 8.5 प्रतीशत की बढ़ोत्री की गई है दिल्ली, कॉलकत्ता, मुंबई और चैन्ने जैसी मेट्रो शेहरों में घरेलू उडानों के लिए भी एटीएफ की कीमते बढ़ेंगी टूर एंड ट्रेवल इंडस्ट्री के मताबक इस बढ़ोत्री का ऐसर हवाई यात्रियों पर पड़ेगा क्योंकी किराए बढ़ जाएंगे आप्रोड़त heute crazy since the cost of trouble shall go up due to the increase in air fares which shall be implemented by the airlines during the revival period post Kovu it airline prices were already on the higher side. भारत में हवाई किराये पाँच आधारों पर तै होते हैं आधार किराया, फ्यूल सरचार्ज, यूजर डवलप्मेंट फी, पैसेंजर सर्विस फी और दूसरी फीज इधन की बढ़ी कीमतों की वजह से एरलाइने फ्यूल सरचार्ज पढ़ा सकती है The state governments do not increase the airfare and taxes on the aviation turbine fuel because ATF, as it is, you know, Go Air is already in doldrums and I don't want other airlines to also move towards bankruptcy. So it is very important for the government to keep the aviation industry viable. The ATF should be reduced rather than increase. विक्री करिया वैट अलग-अलग होने की वजह से दरे अलग-अलग राज्यों में एक जैसी नहीं होती. चार महिने की गिरावट के बाद वैश्विक दरों में मजबूती आने की वजह से दरे बढ़ाई गई है. ये बढ़ोत्री एक जुलाई से ATF की कीमतों में 1.65 प्रतीशत की बढ़ोत्री के बाद हुई है. इससे पहले दरों में चार बार कटोती की गई थी. ये बढ़ोत्री तब हुई जब वित मंत्राले ने कच्चे पेट्रोलियम पर विंड फॉल टैक्स बढ़ा दिया. हाला कि पेट्रोल और ATF पर विंड फॉल टैक्स शून ने है. दर्य पढ़ाई जाने की वज़े से एरलाइन ओपरेटरों की संचालन और परिचालन लागत पर असर पढ़ने के आसार है.